अगर आपसे पूछा जाए कि आपकी नजर में आदर्श नेता की परिभाशा क्या है तो शायद आपका जवाब भी यही होगा कि नेता तो भईया ऐसा हो जो सर्फ जुमलेवाजी ना करके जनता की समस्याओं को गंभीरता से समझे उनको हल करने के लिए काम करे और ना पर पूरी कोशिश करे कि जनता को सुविधाय पाने के लिए दिक्कतों से दो चार ना होना पड़े ऐसा ही ताजा मामला सामने आया हाली में कानपुर से जहां एक महिला पार्शद ने जनता की परिशानी को देखते हुए ऐसा कदम उठाया जिसके बाद उनकी हर तरफ जो पर नगर निगम और विद्यूत विभाग के कर्वचारियों से की गई लेकिन किसी ने इस और ध्यान नहीं दिया जिसके बाद इसको ठीक करने का जिम्मा खुद महिला पार्शद ने उठाया और वो खंबे पर सीड़ी लगा कर खुद ही लाइट ठीक करने के लिए वही पार्शत चालू कनोजिया ने बताया कि बिजली विभाग एवं नगर निगम से कई दिनों से क्षेतर की स्ट्रीट लाइट खराब होने की समस्या बताई गई थी लेकिन अभी तक किसी ने कोई सुनवाई नहीं की सुधार नहीं होने पर उन्होंने खुद लाइट ठ बढने की चक्कर में हमारे गले महले में बहुत सी धुर्गठनाय भी हो रही है चोटे बच्चों को को मत्र निकलते केलने के लिए कई वो साइकिल से चक्कर खा जाते कई मोटर साइकल से चकर खा जाते जिसकी भर्पाई हम लोगों को सुइम करनी पड़ती है इसलिए मैंने ये सब लोगों के समदान से आज मैं इस पॉल पर चड़ी क्योंकि नगर नंगम में तो कोई तो मैंने का मैं खुद यह लाइट बन हालाकि जानकारी के मुताबिक मीडिया में खबर चलने के बाद नगर निगम कामला स्ट्रीट लाइट ठीक करने में जुट गया लेकिन अपनी जान जोखिम में डाल कर बिजली के खंबे पर चड़कर खुद लाइट ठीक करने के लिए चहने वाली पार्शक शालू ने जहां एक तरफ जनता की समस्या को अंसुना कर हाथसों को दावत देते जिम्मेदारों का ध्यान खीचा है बल्कि एक जिम्मेदार जन प्रतिनिधी की मिसाल पेश कर जनता के बीच प्रशंसा का भी विशे बन गई है फिल्हाल इसमाईला पार्शक किस कदम के बारे में आपका क्या कहना है कमेंच में लिखकर जरूर बताए देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पबलिक खबर की यूट्यूट चानल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुर न भूले झाल